सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चानल को और साथ ही दवाईए इस बिल आइकान को ताकि आपको मिलते रहे नए अपडेट्स हमारे नेक्स वीडियो के हलो फ्रेंड स्वागत है आपका आपके अपने चानल हसी स्टेडी गाइड में आज इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि हजार क्या है और हजार के टाइप्स क्या है यानि कि हजार की कैटेगरीज क्या है तो चल ये शूरू करते हैं तो सबसे पहले देखते हैं कि हजार क्या है हजार is something that has a potential to cause harm यानि कि कुछ ऐसी चीज जिसमें potential है कि जिसकी वज़े से harm हो सकता है जैसे कि example के तोर पर electricity एक हजार है, chemicals एक हजार है, working up a ladder मतलब ladder के उपर काम करना एक हजार है noise बहुत ज़्यादा noise है मतलब वो एक हजार है, stress ये एक हजार है आज इस वीडियो में हम हजार के 6 types के बारे में बात करने वाले हैं तो first है physical hazard, second है accidental hazard, third है chemical hazard, fourth है ergonomic hazard, fifth है biological hazard और sixth है psychological hazard तो first है physical hazard, physical hazard एक ऐसा occupational hazard है कि जिसमें environmental का भी involvement होता है और जिसकी वज़े से जो है वो harm भी हो सकता है तो आईए अब हम इसके example लेते हैं ताकि आपको समझने में आसानी हो तो देखते हैं कि physical hazard के क्या example है तो physical hazard यानि कि एक ऐसा हजार कि जिसमें आपकी जो physical conditions है उसके उपर impact होता है example के तोर पर अगर मान लो high noise है तो आपको जो है उसका आपके कानों पर impact हो सकता है यानि कि noise जो है वो आपका physical hazard है फिर उसके बाद है vibrations अगर continue आप ऐसी machine चला रहे हो जिसकी वज़े से ज़्यादा vibration create हो रहा है तो आपके body में जो भी bones है उसके उपर उसका impact होता है तो vibration जो है वो उसका physical hazard है और उसके बाद है illuminations इसका मतलब यह है कि अगर proper illumination अगर नहीं रहेगा तो आप कोई भी चीज़ के साथ तकरा जा सकते हो और आपको चोड़ पोज सकती है तो यह आपके हो गए physical hazard की category तो चलिए देखते हैं कि अभी accident हजार में कौन-कौन से examples आते हैं तो accidental हजार यानि कि जो भी हजार जिसकी वज़े से जो है वो accidental result आता है accidental हजार उसमें example है false यानि कि उपर से गिरना वो एक accidental हजार है फिर है trips मानलो की रोड़ पर एक केवल है और चलते चलते आपका ध्यान नहीं रहा और आप trip होके नीचे गिर गए तो वो accidental हजार है फिर उसके बाद है slips कोई भी मानलो slippery portion है वहाँ से आप चल रहे हो आपका पै accidental हजार में आएगा उसके साथ साथ है struck by फिर है burns, cuts, injuries, fire explosion, shocks ये सारे जो है वो accidental हजार के एक्जाम्पल्स है chemical हजार यानि कोई भी workplace में आप काम कर रहे हो और काम करते वक्त आप कोई chemicals यूज़ कर रहे हो तो उसका जो exposure duration है आपके body के साथ में उसकी वज़े से जो है वो आपको acute या फिर chronic effect भी हो सकता है वो depend करता है उसके chemical के exposure के उपर आईए फिर देखते है कि chemical हजार के क्या example है तो chemical हजार के examples है dust, fumes, smoke, hazardous chemicals मतलब जो भी hazardous chemicals आप handle कर रहे हो तो उसके जो hazardous fumes होते है जब आप inhale करते हो तो वो आपके शरील के अंदर जिसके वज़े से आपके health के उपर impact हो सकता है तो ये जो सार chemicals ये सारे chemical हजार के category में आते है अब देखते है कि ergonomic हजार क्या है तो ergonomic जो हजार है वो related है working environment के उपर मतलब working environment में जब भी आप काम कर रहे हो तो उसमें आप कितना comfort feel करते हो या फिर आपकी जो काम करने की efficiency क्या है उसकी उपर जो निर्भय है वो है ergonomic हजार तो ergonomic हजार के examples है manual handling, overcrowding, lifting, sitting position ये सारे जो example है वो ergonomic हजार के example है biological hazard यानि की आपके health के जो living organs है उसके उपर उसका impact पढ़ना यानि की biological hazard अब देखते है biological hazard में क्या example आते है biological hazard यानि की कोई जो वेक्ती है वो किसी bacteria से पिडित है और वो उसके साथ में अगर उसका कलीग अगर रहता है तो उसकी वज़े से जो है वो biological hazard भी हो सकता है तो biological hazard के example से virus, bacteria, fungi, etc ये जो एक्जामपल है ये सारे biological hazard के example है फिर है psychological hazard तो psychological hazard जो है वो आपके psychology के उपर जो है वो impact करता है example के तोर पर अगर मानले आपने बहुत ज़्यादा काम कर लिया तो आपकी जो body है फिर ज़्यादा काम करने के लिए आपको इजाज़त नहीं देती या फिर आप जो है वो tiredness आपको अगर लग रहा है तो आपको जो है वो काम में मन नहीं लगेगा अब देखते हैं कि psychological जो हजाड है उसके क्या एक्जामपल है तो psychological हजाड की जो एक्जामपल है वो है overwork यानि कि बहुत ज़्यादा काम करना, tiredness, abuse, harassment ये सारे जो एक्जामपल है वो psychological के एक्जामपल है तो दोस्तो आज इस वीडियो में हमने जाना कि हजाड क्या है और उसके types क्या है यानि कि उसकी categories क्या है तो दोस्तो आशा करता हो कि आपके हजाड के बारे में जो भी doubts थे वो सब clear हो चुके होंगे इस वीडियो को देखने के बाद तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में एक नए topic के साथ में तब तक के लिए take care bye bye